आज जैसे करांगे simple present tense या इसनो simple present tense नो present indefinite tense भी कहादन देने ता जेड़ा विसी tense करांगे उसे four cases हुन दे है पहला हैगा affirmative यानि के हाँ वाचक कि information देनी है किसी बारे अपा कि कोई की करदा है ता एदे विच देखो पंजाबी विच जे असी कही है ता एदी पहचान है जिमें असी खेड़ दे हाँ ठीक है जी ता एदा जड़ा format English दे विच हैगा subject सब तो पहले subject जिस दे गल किती जावे फिर प्लस करो जी वी वान मतलब की verb दी first form plus object जे दा कौन खेड़ दा है असी ता असी कौन होंदा है विच की कर दे हां जी खेड़ दे हां प्ले ते फिर उस तो इलावा कोई information मतलब एक क्या है भी सकते हैं कि असी बैडमिंटन खेड़ दे हां जहां सी कल्ला खेड़ दे तब वी प्ले जैसी बैडमिंटन खेड़ दे हां तब वी प्ले बैडमिंटन यह format हो गया हुन असी थे subject जड़ा है चेंज कर दे हां आई वोई दी था दे से लगा मांगे आई आई प्ले बैडमिंटन यू तुसी यू प्ले बैडमिंटन दे ओहो दे प्ले बैडमिंटन मैं बैडमिंटन खेड़ दी हां असी बैडमिंटन खेड़ दे हां तुसी बैडमिंटन खेड़ दे हो ओहो बैडमिं भी ओ करदा है, करदी है, सौनदा है खेड़दा है, हसदा है ऐसरा ता I we, you, they या any plural the case is subject plus we, one plus object होंदा है अगर एही subject साड़ा singular होवे, singular भी केड़ा third person singular he, she, it third person singular दे विच he subject आगया, ओहो लड़का या आदमी, ओदे we, one देनार, S और ES नो सिखी करदना है, plus बस ऐननी कुछ जारी है, कि third person singular दी, verb देनार S लगेगा, he plays badminton she plays badminton his sister plays badminton Ravi plays badminton so, it has simple present tense जिजदे अंदर I, V, U, दे देनार, V1 लगदा है subject plus V1 plus object लेकिन जदो third person singular ही she, it या singular subject दी गालां दिया है तो उस दी V1 देनार, S और ES लगदा है अकी, तेन्क यू जी झाल झाल झाल